ग्रेविटी, ये आप लोगों ने छोटी क्लासेस में भी पढ़ा होगा, सेवेंथ एट्थ में आप लोगों ने सुना होगा इस ये वर्ड ग्रेविटी। तो ग्रेविटी बेसिकली होती क्या है? It is something that pulls the things towards the centre of the earth. यानी कि कोई भी प्लेनेट है या कोई भी सिस्टम है या कोई भी ऑब्जेक्ट है, वो चीज़ों को क्या है अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। ये हम चीज़ें इस, इस चैप्टर के अंदर हम ये डिटेल में स्टडी करेंगे कि कैसे करता है, ठीक है ना। तो ग्रेविटी का मतलब क्या है कि कोई भी चीज़ जो है सेंटर ऑफ, अगर हम अर्थ की बात कर लेते हैं सबसे पहले ना, कि अर्थ की अगर हम बात करें तो अर्थ में अगर ग्रेविटी का क्या रोल है कि अगर कोई भी चीज़, जैसे मान लीजिए अगर कोई एप्पल गिरता है किसी पेड़ से तो वो गिर के कहाँ जाएगा? ग्राउंड के ऊपर गिरेगा, ठीक है ना, यानी कि डाउनवर्ड, ग्राउंड की तरफ, यानी कि कहाँ जा रहा है? Towards the centre of the earth, ठीक है ना। तो अर्थ के सेंटर में एक्चुअल में होता है क्या? कोर होता है, कोर। तो वहाँ तक उसको अर्थ जो है उसको खींच के ले जाने की कोशिश करती है, लेकिन क्योंकि जो अर्थ का सरफेस है वो हार्ड होता है तो इस वजह से वो सरफेस तक जाके रुक जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए सरफेस ना हो तो क्या होगा, और नीचे तक जाएगा वो, और कहाँ तक जाएगा अल्टीमेटली? अर्थ के जो सेंटर पॉइंट होता है, जो कोर होता है, वहाँ तक चीज़ों को खींचता है। ऐसे आपने देखा होगा जो रेनफॉल है वो भी क्या होगी, नीचे की तरफ गिरती है। अगर हम किसी हाइट से कोई ऑब्जेक्ट गिराएँ तो वो भी क्या हो रहा है, नीचे की तरफ गिरेगा, ठीक है ना। यानी कि किसी भी चीज़ को अट्रैक्ट करना, ठीक है ना, किसी भी चीज़ को अट्रैक्ट करना, तो ये जो अट्रैक्टिव पावर है इसे हम क्या बोलते हैं, ग्रेविटेशन बोलते हैं। Introducing Newton's view towards gravity. अब न्यूटन ने देखिए, न्यूटन का बहुत बड़ा रोल है ग्रेविटी को डिस्कवर करने में। तो न्यूटन ने बेसिकली क्या देखा था कि ये बहुत फेमस स्टोरी है इनकी, हर कोई जानता होगा। एप्पल के पेड़ के नीचे बैठे थे वो और एक एप्पल उनके सामने गिरता है, तो वो क्या सोचते हैं, अब आम आदमी तो क्या करता है भाई, एप्पल को उठाया और खा लिया, लेकिन उन्होंने उसको खाया नहीं, उन्होंने उसको ऑब्जर्व किया। क्या ऑब्जर्व किया कि वो नीचे ही क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं गया, या किसी और डायरेक्शन में क्यों नहीं गया, वो नीचे ही क्यों आया, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही क्यों आया वो नीचे। फिर उन्होंने और ऑब्जर्वेशंस भी देखी, उसमें भी उन्होंने यही चीज़ देखी कि अगर हम किसी भी चीज़ को छोड़ देते हैं तो वो नीचे की तरफ ही आती है। तो ये सारी उन्होंने ऑब्जर्वेशंस की। इसका मतलब अगर कोई चीज़ किसी की तरफ जा रही है तो इसका मतलब वो चीज़ को खींच रही है। अगर मान लीजिए मैं किसी ऑब्जेक्ट को खींचूँगा तो वो ऑब्जेक्ट क्या होगा, मेरी तरफ आएगा, ठीक है ना।
तो इसका मतलब अगर वो अर्थ की तरफ जा रहा है, अर्थ के सरफेस की तरफ जा रहा है, अर्थ के कोर की तरफ जा रहा है, तो इसका मतलब अर्थ क्या कर रही है, उसके ऊपर एक फोर्स लगा रही है, उसको अपनी तरफ खींच रही है, ठीक है ना। तो ये सब चीज देख के उनके दिमाग में क्वेश्चन आया कि does the apple attract the earth, क्योंकि उनको ये तो समझ में आ गया कि जो अर्थ है वो चीजों को अपनी तरफ खींचती है, अट्रैक्ट करती है। तो उन्होंने क्या सोचा कि क्या ये जो चीजें हैं, जैसे यहां पे हम एप्पल की बात कर लेते हैं, तो क्या ये एप्पल भी अर्थ को खींचता है अपनी तरफ? तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन उनके दिमाग में आया और यहीं से ओरिजिन होता है ग्रेविटी का। और इसी ग्रेविटी के बेसिस पे आज हम सोलर सिस्टम में जो भी हम प्लैनेट्स की मूवमेंट देख रहे हैं, ठीक है ना, उन सबको हम स्टडी कर पाए। जैसे मून हमारे चारों तरफ रोटेट करता है, ठीक है ना, अर्थ के चारों तरफ रोटेट करता है, उसको हम स्टडी कर पाए, ठीक है ना। तो कई सारे दिमाग में क्वेश्चंस थे न्यूटन के। पहला क्वेश्चन तो ये कि जब एप्पल गिरा, जब एप्पल पेड़ से अलग हुआ तो वो कहाँ गिरा? Towards the centre of the earth, मतलब अर्थ की तरफ गिरा, ठीक है ना। क्यों गिरा? क्योंकि अर्थ ने उसको अट्रैक्ट कर लिया। तो क्वेश्चन क्या आया कि क्या एप्पल भी अट्रैक्ट कर रहा है अर्थ को? एक क्वेश्चन तो यह आया उनके दिमाग में। दूसरा क्वेश्चन क्या आया कि ठीक है कि अर्थ जो है हर चीज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है, तो मून को अट्रैक्ट करती होगी, और अगर मून को अट्रैक्ट करती होगी तो मून को अपने अंदर क्यों नहीं खींच लेती, ठीक है ना। क्योंकि अगर इसी तरीके से अट्रैक्ट करेगी चीजों को तो हो सकता है मून भी जो अर्थ के अंदर ही आ जाए, लेकिन मून अर्थ के अंदर नहीं आता, बल्कि मून क्या करता है, अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाता है। तो ग्रेविटी का रोल आपको समझ में आ रहा है, ग्रेविटी कितनी इंपॉर्टेंट है। और ये ग्रेविटी के वजह से ही हमारे जो अर्थ के ऊपर जो मौसम है, जो मौसम में जो बदलाव आते हैं, वो उसमें बहुत बड़ा रोल है, ठीक है ना। हमारा जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ठीक है ना, जो हमारी एटमॉस्फेयर में गैसेज हैं, वो भी जो है ग्रेविटी की वजह से बंधी हुई हैं, ठीक है ना। अगर ये ग्रेविटी नहीं होगी तो हमारे एटमॉस्फेयर में जितनी भी गैसेज हैं, ठीक है ना, ये हमारे एटमॉस्फेयर को छोड़ के अर्थ से बाहर निकल जाएंगी। और अगर ये गैसेज अर्थ से बाहर निकल गई तो हमारा सर्वाइवल तो वैसे ही ख़त्म हो जाएगा। तो ये सारा जो खेल है वो देखिए ग्रेविटी का है। ग्रेविटी ने हर चीज़ को बांध के रखा हुआ है। अब देखिए क्वेश्चन जो मैंने आपको स्टार्टिंग में पूछा था, अर्थ जो है वो एप्पल को तो अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेती है, ठीक है ना, क्या एप्पल भी अर्थ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है? तो देखिए As per Newton's third law, Newton's third law क्या कहता है? For every action there is equal and opposite reaction, ठीक है ना। यानी कि अर्थ अगर किसी भी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींच रही है और जिस फोर्स से वो अपनी तरफ खींचेगी उसी फोर्स से वो ऑब्जेक्ट भी जो है अर्थ को अपनी तरफ खींचेगा, ठीक है ना। तो न्यूटन थर्ड लॉ यहां लगता है, लेकिन हमें एप्पल अर्थ की तरफ अट्रैक्ट होते हुए नजर आता है, लेकिन अर्थ जो है एप्पल की तरफ अट्रैक्ट होते हुए नजर नहीं आती। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? तो देखिए न्यूटन थर्ड लॉ क्या कहता है कि every action, for every action there is equal and opposite reaction, ठीक है ना। और न्यूटन सेकंड लॉ क्या कहता है कि फोर्स किसके बराबर है? मास इंटू एक्सेलरेशन। ये हमने पिछले चैप्टर में पढ़े हैं, ठीक है ना। तो अगर हम मास को कांस्टेंट मान लें कि मास, सॉरी, फोर्स को अगर हम कांस्टेंट कर देंगे, फोर्स जो है वो बराबर लग रहा है, मतलब जितना फोर्स अर्थ लगा रही है एप्पल के ऊपर उसको अपनी तरफ खींचने में, उतना ही फोर्स जो है एप्पल भी लगा रहा है अर्थ को अपनी तरफ खींचने में। तो फोर्स दोनों का बराबर है, तो फोर्स को हम कांस्टेंट मान लेते हैं, ठीक है, फिक्स कर दिया हमने कांस्टेंट। तो जब F की वैल्यू कांस्टेंट हो जाएगी तो एक्सेलरेशन और मास के बीच में क्या रिलेशन है कि acceleration is inversely proportional to mass. Clear है? Acceleration is inversely proportional to mass, यानी कि मास अगर बढ़ेगा तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। और एक्सेलरेशन क्या होती है? Rate of change of velocity. तो देखिए अब दोनों सिनेरियो हम देख लेते हैं कि अर्थ जो है एप्पल के ऊपर क्या फोर्स लगा रही है, ठीक है ना। अर्थ ऑन एप्पल, अर्थ जो है एप्पल के ऊपर क्या फोर्स लगा रही है, तो वो फोर्स, फोर्स तो हो गया एफ। अब देखिए एप्पल का मास क्या है? मास कम है, एप्पल का मास बहुत कम है। अगर हम अर्थ के साथ कंपेयर करें तो एप्पल का मास बहुत कम है, ठीक है ना। तो मास कम है तो एक्सेलरेशन क्या होगी? बहुत ज्यादा होगी, एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा होगी। इसका मतलब अर्थ जो एप्पल के ऊपर फोर्स लगाएगा उस वजह से जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगी वो बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होगी। और एक्सेलरेशन क्या है? Rate of change of velocity, ठीक है ना। और इसी का उलट अगर हम देखें कि एप्पल जो है अर्थ के ऊपर क्या फोर्स लगा रहा है, तो एप्पल जो है अर्थ के ऊपर क्या फोर्स लगा रहा है, तो फोर्स तो एफ ही है क्योंकि एफ हमने कांस्टेंट कर दिया। लेकिन देखिए अर्थ का मास क्या है? अर्थ का मास बहुत ज्यादा है, ठीक है ना, अर्थ का मास बहुत ज्यादा है, तो अगर मास ज्यादा होगा तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। तो एक्सेलरेशन कम हो गई और इतनी कम हो गई कि वो नेग्लिजिबल है, यानी कि एप्पल जो अर्थ के ऊपर फोर्स लगा रहा है उसको अपनी तरफ खींचने में, उसमें एक्सेलरेशन जो है बहुत ही कम है, मतलब rate of change of velocity बहुत कम है, नेग्लिजिबल है। इसीलिए हमें अर्थ जो है वो एप्पल की तरफ अट्रैक्ट होते हुए नजर नहीं आती, जबकि एप्पल जो है अर्थ की तरफ अट्रैक्ट होते हुए नजर आता है, ठीक है ना। हमें दिखता है कि एप्पल जो है पेड़ से गिरा और ग्राउंड की तरफ जा रहा है, वो हमें नजर आता है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि वहां पे एक्सेलरेशन जो है बहुत ज्यादा है।
क्लियर है? तो ये एक कॉन्सेप्ट है। सेम केस अगर हम मून के साथ अप्लाई करें तो मून का मास भी जो है अर्थ के मास से अगर हम कंपेयर करें तो मून का मास बहुत कम है। तो मून का मास कम होगा तो एसेलरेशन भी क्या होगी, ज़्यादा होगी, ठीक है ना। तो लेकिन यहाँ पे सिनेरियो अलग है, यहाँ पे एसेलरेशन तो ज़्यादा है लेकिन इतनी, इतनी ज़्यादा भी नहीं है कि इसको अपने अंदर खींच ले, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि मून का अपना एक मास है और वो मास डेफिनेटली कम है, लेकिन वो, अ, मतलब कंसिडरेबल मास है उसका, ठीक है ना। तो वो उसको क्या करेगा, अपने चारों तरफ जो है घुमाने लग जाएगा, ठीक है ना। कि कोई चीज़ को जब हम अंदर, क्योंकि क्या हो रहा है कि हर एक पॉइंट पे एक फोर्स लग रहा है। कैसे फोर्स लग रहा है कि इसको अपने अंदर की तरफ खींचेगा, इसको हर एक पॉइंट पे अंदर की तरफ खींचेगा, ठीक है ना। अब कोई चीज़ ऐसे जा रही है, मान लीजिए इस तरीके से जा रही है, तो हर एक पॉइंट पे जब अंदर की तरफ खींचेगा उसको तो और अंदर वो चीज़ आ नहीं पाएगी, क्योंकि इतना स्ट्रॉन्ग जो, क्योंकि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो इतना स्ट्रॉन्ग भी नहीं होता है, ठीक है ना। तो वो चीज़ क्या है, उसके राउंड राउंड घूमने लगती है। क्लियर है? और यही केसेस जो है हमारे सैटेलाइट वगैरह के साथ भी होता है कि सैटेलाइट जब भी हम लॉन्च करते हैं, ठीक है ना, तो उसको एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में छोड़ देते हैं और उसके बाद वो क्या करती है, उस ऑर्बिट पे अर्थ के चारों तरफ जो है चक्कर काटती रहती है वो सैटेलाइट। क्लियर है? तो ये सारा ग्रेविटेशनल पुल की वजह से होता है। ऐसी आप लोगों ने हाई टाइड्स लो टाइड्स देखी होंगी, ठीक है ना। शाम के टाइम क्या होता है, हाई टाइड्स होती हैं, जिसे हम हिंदी में ज्वार भाटा बोलते हैं, मतलब जो, जो समुद्र का पानी होता है वो मतलब किनारों को छोड़ के अंदर की तरफ आ जाता है। तो वो क्यों आता है अंदर की तरफ? क्योंकि रात को जो है मून, मून हमारे नज़दीक होता है, ठीक है ना, तो मून की जो ग्रेविटेशनल पावर है वो उसको क्या अपनी तरफ खींचती है। तो अर्थ, अर्थ जो, अ, ग्राउंड लेवल की हम बात करें तो ग्राउंड तो बहुत बड़ा हो गया, वो तो हमें दिखता नहीं है, लेकिन जो समुंदर है वो क्या लिक्विड फॉर्म में है, तो लिक्विड है तो वो चलते हुए हम दिख सकते, उसको हम नोटिस कर सकते हैं, वो फ्लो करता है, फ्लूइड जो है फ्लो करता है। तो उस केस में हमें वो नजर आता है कि जो पानी है उसको वो थोड़ा सा खींच जाता है, ठीक है ना, उसमें खिंचाव आता है। खिंचाव कैसे आएगा, वो किनारे से थोड़ा अंदर की तरफ आ जाएगा, ठीक है ना, जिसे हम बोलते हैं हाई टाइड। और सुबह के टाइम क्या होता है, सुबह के टाइम मून हमसे दूर होता है, मतलब दूसरी साइड होता है अर्थ के, तो उस केस में क्या रहेगा, उसकी ग्रेविटेशनल पुल कम हो जाएगी, तो पानी जो है वापस पीछे की तरफ हो जाता है, ठीक है ना, जिसे हम लो टाइड बोलते हैं। तो यहाँ पे भी हम ग्रेविटेशनल फोर्स देख सकते हैं। तो ग्रेविटी हमें हर जगह नजर आती है, ठीक है ना। और अगर हम सोलर सिस्टम की बात करें तो हमारे सोलर सिस्टम में जितने भी प्लैनेट्स हैं वो सन के चारों तरफ घूमते हैं। क्यों? क्योंकि सन की हर एक प्लेनेट की इंक्लूडिंग सन, सबकी अपनी एक ग्रेविटेशनल पुल होती है, ठीक है ना। और उस ग्रेविटेशनल पुल की वजह से जो है सन क्या करता है, सभी प्लैनेट्स को अपने तरफ, अपने चारों तरफ बांध के रखता है, ठीक है ना। और उस चक्कर में वो उसके चक्कर काटते रहते हैं।
अगर सन की ग्रेविटेशनल पुल खत्म हो जाए तो सारे के सारे प्लेनेट जो हैं वो सन से है दूर चले जाएँगे उस केस में। मान लीजिए ये ये प्लेनेट है, ये इस तरीके से चक्कर काट रहे हैं एंटी क्लॉकवाइज, और अगर इस पॉइंट पे अगर ये ग्रेविटी खत्म हो गई तो ये क्या कर जाएगा, ये टेंजेंटली इससे दूर चला जाएगा। ऐसे ये सब जो है टेंजेंटली जो है दूर निकल जाएँगे फिर, ठीक है ना, अगर ग्रेविटेशनल पुल अगर खत्म हो गया तो, ठीक है, तो ये टेंजेंटली जो है दूर निकल जाते हैं। तो ग्रेविटी है जो सब चीज़ों को बाँध के रखती है और हर एक प्लेनेट की अपनी एक ग्रेविटी होती है, ठीक है ना। तो आगे हम डिस्कस करेंगे कि ग्रेविटी किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, क्योंकि अर्थ की अलग ग्रेविटी है, जुपिटर की अलग ग्रेविटी है, सैटर्न की अलग ग्रेविटी है, यूरेनस की अलग ग्रेविटी, मतलब हर एक प्लेनेट की अलग अलग ग्रेविटी है, सन की अपनी एक ग्रेविटी है, ठीक है ना। तो हर एक प्लेनेट की, हर एक स्टार की अपनी एक ग्रेविटी होती है, तो वो हम डिटेल में स्टडी करेंगे आगे। क्लियर है?